नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण और प्राचीन प्रथा के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो है Surya ko argh dena. यह प्रथा न केवल धार्मिक और आध्यात्मिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, बल्कि इसके वैज्ञानिक फायदे भी हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। हिंदू धर्म में सूर्य को अर्घ देने की प्रथा एक प्राचीन और पवित्र अनुष्ठान है। इसे प्रतिदिन या विशेष अवसरों पर संपन्न किया जाता है। इस अनुष्ठान का धार्मिक, आध्यात्मिक और स्वास्थ्य संबंध महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में हम सूर्य को अर्घ देने के विभिन्न पहलुओं पर विस्तार से बात करेंगे। सूर्य को अर्घ देने का धार्मिक महत्व। सूर्य को हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण देवता माना गया है। वे जीवन और प्रकाश के स्रोत हैं। वेदों और पुराणों में सूर्य की महिमा का वर्णन किया गया है और उन्हें जगत की आत्मा माना गया है। भगवान सूर्य को अर्घ देने से व्यक्ति को उनकी कृपा प्राप्त होती है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। सूर्य को अर्घ देने की विधि सरल है, लेकिन इसे शुद्धता और भक्ति भाव से करना आवश्यक है। इसे प्रातःकाल सूर्य उदय के समय करना चाहिए। इससे आपको विशिष्ट लाभ इसके मिलते हैं। आइए जानते हैं कि सूर्य को अर्घ देने की असली विधि क्या है और उसको कैसे करना चाहिए। सूर्य को अर्घ देने की विधि बहुत ही सरल है, लेकिन इसे शुद्धता और भक्ति भाव से करना चाहिए। ये आपके भाव ही हैं जो ज़्यादा मैटर करते हैं। इसे प्रातःकाल सूर्योदय के समय करना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले प्रातःकाल उठ करके स्नान करें और शुद्ध वस्त्र धारण करें। स्नान करना सबसे पहले बहुत ज़रूरी है। बिना स्नान किए आप अर्घ ना ही दें। शुद्धता का विशेष ध्यान रखना जरूरी है। एक तांबे के लोटे में स्वच्छ जल भरें। इसमें कुछ लाल फूल, अक्षत यानी कि चावल और कुछ कुमकुम मिलाएं। सूर्य के समक्ष खड़े होकर के सूर्य नमस्कार करें। ये शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। तांबे के लोटे से धीरे धीरे सूर्य को जल चढ़ाएं। जल चढ़ाते समय बोलें, ओम सूर्याय नमः। इस मंत्र का आप जाप करें। जल को इस प्रकार चढ़ाएं कि सूर्य की किरणें उसमें से होकर के गुजरें। जल चढ़ाने के बाद सूर्य देवता की प्रार्थना करें और अपने मन की इच्छाओं की पूर्ति के लिए उनसे आशीर्वाद प्राप्त करें। सूर्य को अर्घ देने के कई लाभ होते हैं। सबसे पहले इस अनुष्ठान से मानसिक शांति प्राप्त होती है। इससे मन की अशांति दूर होती है और ध्यान में एकाग्रता आती है। सूर्य को अर्घ देने से स्वास्थ्य में सुधार होता है। इसे विशेष रूप से आंखों के रोगों की राहत दिलाने में मददगार माना जाता है। सूर्य की किरणों में विटामिन डी होता है, जो हड्डियों के लिए लाभकारी होता है। यह अनुष्ठान सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। सूर्य को अर्घ देने से दिन भर ऊर्जा और उत्साह बना रहता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य को अर्घ देने से व्यक्ति की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इससे जीवन में सुख, शांति और समृद्धि आती है।
वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी सूर्य को अर्घ देने के बहुत से लाभ होते हैं। सूर्य की किरणों में विटामिन डी होता है, जो हड्डियों के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। प्रातःकाल सूर्य को अर्घ देने से विटामिन डी की पूर्ति होती है, क्योंकि इसी समय सबसे ज़्यादा विटामिन डी सूर्य की रोशनी में होता है। प्रातःकाल ताजगी भरी हवा और सूर्य की किरणें शारीरिक स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होती हैं। इससे शरीर में ऊर्जा का संचार होता है और दिन भर स्फूर्ति बनी रहती है। इस अनुष्ठान से मानसिक शांति मिलती है। ये तनाव को कम करने में मददगार होता है और ध्यान में एकाग्रता लाता है। तो अगर स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं, विद्यार्थी हैं, जिनको अपनी कंसंट्रेशन पावर बढ़ानी है या फिर अपना तेज बढ़ाना है, तो वो बच्चे सूर्य को अर्घ देना स्टार्ट कर सकते हैं सुबह सुबह। सूर्य को अर्घ देने के लिए किस तरह के बर्तन का इस्तेमाल करें? तो सूर्य को अर्घ देने के लिए तांबे के बर्तन का विशेष महत्व होता है। तांबे के बर्तन में जल भर करके सूर्य को अर्घ देने से उसके लाभ बढ़ जाते हैं। तांबा एक ऐसा धातु है जो जल को शुद्ध करता है और उसमें सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। इसके अलावा तांबे के बर्तन में रखे हुए जल से शरीर को कई लाभ मिलते हैं। तांबे के बर्तन में रखे हुए जल को आप पी भी सकते हैं, उसके अपने फायदे होते हैं। तांबे के बर्तन में रखा हुआ जल शुद्ध होता है। ये जल पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। तांबे का जल पाचन तंत्र को मजबूत करता है और ये गैस एसिडिटी और कब्ज जैसी समस्याओं को दूर करने में सहायक है। तांबे का जल वजन नियंत्रण में मदद करता है और शरीर के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। तांबे का जल त्वचा के लिए भी लाभकारी है। इससे त्वचा की चमक बढ़ती है और वह स्वस्थ रहती है। सूर्य को अर्घ देने से विभिन्न प्रकार के दोष समाप्त होते हैं, जैसे कि ग्रह दोष। सबसे पहले सूर्य को अगर आप अर्घ देंगे तो अगर आपकी कुंडली में सूर्य से संबंधित दोष है तो उसका निवारण होता है। इससे व्यक्ति को ग्रहों की अनुकूलता प्राप्त होती है। इसके अलावा आपके नेत्रों के दोष को दूर करने में भी काफ़ी प्रभावी होता है। सूर्य की किरणों से नेत्रों को शक्ति मिलती है। फिर ये अनुष्ठान मानसिक तनाव और चिंता को कम करता है। इससे मन को शांति मिलती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। सूर्य को अर्घ देने के पीछे धार्मिक और वैज्ञानिक दोनों ही कारण हैं। धार्मिक दृष्टिकोण से अगर हम बात करें तो सूर्य को अर्घ देना एक महत्वपूर्ण अनुष्ठान है। इससे भगवान सूर्य की कृपा प्राप्त होती है और जीवन में सुख और समृद्धि और शांति आती है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से बात करें तो यह अनुष्ठान लाभकारी भी है और सूर्य की किरणों से विटामिन डी की पूर्ति होती है पूर्ति होती है जो हड्डियों के लिए आवश्यक है। इसके अलावा प्रातःकाल सूर्य की किरणें शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। तो अगर कोई सिर्फ ये कहता है कि इसके पीछे से धार्मिक कारण है तो उसको आप ये भी बता सकते हैं कि धार्मिक के साथ साथ इसको साइंटिस्ट ने भी प्रूफ किया है कि अगर हम सुबह सुबह सूर्य को अर्घ देंगे, सूरज के दर्शन करेंगे तो हमारी हड्डियाँ स्ट्रांग होती हैं। सूर्य को अर्घ देने का महत्व केवल दैनिक जीवन तक सीमित नहीं है, इसे अलग अलग त्योहारों अवसरों पर भी संपन्न किया जाता है। जैसे कि उत्तर भारत में छठ पूजा का विशेष महत्व है। इस पूजा पर सूर्य देवता की विशेष पूजा की जाती है और उनको अर्घ दिया जाता है। ये पर्व संतान, सुख और परिवार की खुशहाली के लिए मनाया जाता है।
इसके अलावा मकर संक्रांति, इस दिन भी सूर्य देवता को अर्घ दिया जाता है। ये पर्व फसल कटाई का समय माना जाता है और इसमें सूर्य की आराधना का विशेष महत्व है। फिर सप्तमी तिथि, हर महीने की सप्तमी तिथि को सूर्य देवता की पूजा की जाती है। इस दिन सूर्य को अर्घ देने से विशेष लाभ प्राप्त होता है। सूर्य को अर्घ देने की प्रथा हिंदू धर्म में महत्वपूर्ण स्थान रखती है। ये न केवल धार्मिक और आध्यात्मिक दृष्टिकोण से बल्कि स्वास्थ्य और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी लाभकारी है। इसे शुद्धता और भक्तिभाव से करना चाहिए। तांबे के बर्तन का उपयोग इसमें विशेष लाभकारी होता है। विभिन्न त्योहारों और अवसरों पर भी सूर्य को अर्घ देने का विशेष महत्व है। सूर्य को अर्घ देने के लिए तांबे का बर्तन आप इस्तेमाल करें, अगर लेकिन आपके पास नहीं है तो आप कोई दूसरा बर्तन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर तांबे का है तो वो ज़्यादा फ़ायदा देता है। सूर्य को अर्घ देने की प्रथा बहुत ही ज़्यादा पुरानी है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा आपके लिए विशेष महत्व रखती है। सूर्य को अर्घ देते समय मंत्रों का जाप करना अत्यंत आवश्यक होता है। एक मंत्र तो जैसा हमने बताया ओम सूर्याय नमः है, दूसरा मंत्र होता है ओम आदित्याय नमः और तीसरा है ओम भास्कराय नमः। इन तीनों मंत्रों में से आप कोई भी मंत्र का जाप कर सकते हैं और सूर्य, आदित्य और भास्कर तीनों ही सूर्य के नाम है। सूर्य को अर्घ देने के कई लाभ होते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नियमित रूप से सूर्य को अर्घ देने से व्यक्ति की आर्थिक स्थिति में सुधार आता है और धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। जिन लोगों के विलंब हो रहा है शादी ब्याह में, उनके लिए सूर्य को अर्घ देने से विवाह में आने वाली बाधाओं का निवारण होता है। नौकरी और व्यवसाय में सफलता प्राप्त करने भी के लिए भी सूर्य को अर्घ देने का महत्व है। इससे व्यक्ति को अपने करियर में प्रगति मिलती है। अब अर्घ देने का सबसे उचित समय सूर्योदय होता है। इस समय सूर्य की किरणें सबसे ज़्यादा शक्तिशाली और प्रभावकारी होती है। अर्घ देते समय पूर्व दिशा की ओर मुख करके खड़ा होना चाहिए, क्योंकि सूरज देवता पूर्व में ही निकलते हैं। इससे अर्घ का प्रभाव अधिक होता है। अर्घ देने के दौरान शुद्ध भावना और समर्पण का होना आवश्यक है। ये अनुष्ठान बाहरी कर्मकांड से अधिक आंतरिक समर्पण का प्रतीक है। आपको ये पता है कि सूर्य को अर्घ देने के पीछे कुछ पौराणिक कथाएं हैं, जैसे कि एक कथा है कर्ण को लेकर के। महाभारत के प्रमुख पात्र कर्ण सूर्य देवता के परम भक्त थे। वे प्रतिदिन सूर्य को अर्घ देते थे और उनकी कृपा से उन्हें अद्वितीय शक्ति और ज्ञान प्राप्त हुआ। सूर्य देवता ने उन्हें अपने आशीर्वाद से अभिभूत किया था, उनके जीवन में आने वाली कठिनाइयों का सामना करने में मदद की थी। दोस्तों, सूर्य को अर्घ देने की प्रथा एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण धार्मिक अनुष्ठान है और साइंटिफिकली भी प्रूवन हो चुका है कि आप जितना ज़्यादा सूर्य को अर्घ देंगे, जितने ज़्यादा समय तक, जितने ज़्यादा दिनों तक, उतना ही आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी और आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा, क्योंकि आपको विटामिन डी पूरा मिलेगा। आप सभी से निवेदन है कि इस प्रथा को अपने जीवन में अपनाएं और इसके अद्वितीय लाभ प्राप्त करें। अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों परिवारों के साथ साझा करें। आपके सुझाव और प्रश्नों का हम स्वागत करते हैं। कृपया कमेंट बॉक्स में अपने विचार व्यक्त करें। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। Thanks for watching.